Starchy foods की compatibility का क्या मतलब होता है? क्या AMYLASE enzyme के कम या ज़्यादा होने से कोई विशेष फर्क पड़ता है? And last but not the least, हम अपने शरीर में AMYLASE enzyme के प्रोडक्शन लेवल का कैसे पता लगा सकते हैं? Hello and welcome to Nourishing Kaka. आज से कई साल पहले जब मैं कॉलेज में था तो मैंने अपने जीवन में पहली बार बियर पी। उस ज़माने में जेब में पैसे ज़्यादा नहीं होते थे और इसलिए बियर रोज़ रोज़ नहीं पी जा सकती थी। इसके अलावा बियर रोज़ न पीने का एक बड़ा कारण यह भी होता था कि बियर पी के घर जाने पर माँ और पिताजी के जूते पड़ने का खतरा <laughs> रहता था। तो इसलिए मैं जनरली बियर तभी पीता था जब अपने घर से बाहर किसी कॉलेज टूर पर जाता था या किसी अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग के लिए अपने शहर से दूर जाता था। अक्सर इस तरह के मौक़ों पर हम चार छः कॉलेज स्टूडेंट्स एक साथ हुआ करते थे और तब अपने एक्स्ट्रा पैसे निकाल कर जो भी थोड़े बहुत होते थे एक छोटा सा फंड बनाकर उससे बियर की आठ दस बॉटल्स खरीद कर बियर पीने की अपनी इच्छा को पूरा करते थे। और जैसा कि अक्सर उस उम्र में उस तरह के माहौल में होता है, हम इस तरह की मीटिंग्स में बियर के स्वाद पर या बियर के द्वारा हमारी बॉडी में पैदा किए गए खूबसूरत सेंसेशंस के बारे में ज़्यादा बात नहीं करते थे। हम लोगों का ध्यान सिर्फ एक ही बात पर होता था और वो ये कि हम में से कौन एक बियर की बोतल सबसे कम समय में खत्म कर लेता है। अनफॉर्चुनेटली इस कंपटीशन का नाम हुआ करता था रेस टू द बॉटम। इसी से मिलता जुलता एक दूसरा कंपटीशन होता था कि कौन कितनी ज्यादा बियर पी सकता है, कौन कितनी बियर बॉटल्स खाली कर सकता है। हम में से कुछ लोग चार छह बॉटल्स आराम से पी लेते थे, जबकि कुछ लोग एक बोतल में ही डिस्को डांस करने लगते थे। अनफॉर्चुनेटली मैं ऐसी दूसरे ग्रुप में आता था। बियर की एक बोतल पीते ही मेरे ब्रेन और बॉडी में जो थोड़ा बहुत संबंध होता था वो भी डिसइंटीग्रेट हो जाता था और तब मेरे हाथ पांव अपने हिसाब से अलग अलग डायरेक्शंस में चलने लगते थे। ऑफ कोर्स मेरे ब्रेन और मेरे वोकल कॉर्ड्स में भी कोई खास संबंध नहीं रहता था। मेरे दिमाग में उठने वाले विचारों में और मेरे मुंह से निकलने वाली बकवास में कोई विशेष संबंध नहीं रहता था। इन सब हरकतों का सिर्फ एक फायदा होता था और वो ये कि मेरे बाकी दोस्तों को मुझ पर हंसने के काफी मौके मिल जाते थे। बिना पैसा खर्च किए एक कॉमेडी शो देखने का मौका मिल जाता था।
ऑन द अदर हैंड मैं अपने उन क्लासमेट्स को इज्जत से देखता था जो छह बोतलें पी जाते थे और मुझे लगता था कि साला मेरी ज़िंदगी तो बेकार ही है, न तो मैं पढ़ाई में अच्छा हूँ, न ही स्पोर्ट्स ग्राउंड में, न ही कल्चरल एक्टिविटीज़ में और लास्ट न ही दारू पीने में। थैंकफुली आज कई सालों के बाद अब मैं उस हीन भावना से मुक्त हो चुका हूँ। आज मैं इन खाने पीने की चीज़ों में कॉम्पिटिशन्स को ज़्यादा महत्व नहीं देता। इनफैक्ट आज मुझे दारू पीने की इच्छा भी नहीं होती और ना ही मैं इस तरह के पीने पिलाने वाले ग्रुप्स में बैठक जमाने की कोशिश करता हूँ। लेकिन इससे भी ज़्यादा अच्छी बात यह है कि मैं आज जानता हूँ कि किसी भी व्यक्ति की बियर या अल्कोहल पीने की कैपेसिटी को कंपेयर करना बेसिकली गलत है। और वो इसलिए क्योंकि आज मैं जानता हूँ कि हमारी इस खूबसूरत दुनिया में, हमारे आ, इस अर्थ पर जो 800 करोड़ लोग रहते हैं, उन सबके शरीर में सेल्यूलर लेवल पर कई फर्क पाए जाते हैं, कई डिफरेंसेस पाए जाते हैं। हर व्यक्ति के डाइजेस्टिव ट्रैक्ट की लंबाई अलग अलग होती है, हर व्यक्ति के डाइजेस्टिव ट्रैक्ट में रहने वाले गट माइक्रोबायोम का एनवायरनमेंट अलग अलग होता है, हर व्यक्ति के शरीर में हार्मोन्स के प्रोडक्शन और एक्टिवेशन अलग अलग लेवल पर होते हैं और इसीलिए हर व्यक्ति किसी एक ही फूड प्रोडक्ट को अलग अलग तरह से रिस्पॉन्ड कर सकता है। और इसीलिए एक व्यक्ति एक बोतल दारू पीकर भी एक 20 टन के ट्रक की तरह मजबूती से सही दिशा में चलते रह सकता है, जबकि दूसरा व्यक्ति एक पैग पीने के बाद ही सुपरमार्केट की ट्रॉली जैसा खड़खड़ाने लगता है। एक व्यक्ति लगातार एक साल तक फ्रूटेरियन डाइट पर जिंदा रह पाता है, जबकि किसी दूसरे व्यक्ति के इंटेस्टाइन्स में सिर्फ एक दो दिन फ्रूट्स खाने से ही एक पूरे का पूरा ऑर्केस्ट्रा बैंड बजने लगता है। इसी तरह से कुछ लोग Starchy foods को आसानी से हजम कर लेते हैं और कुछ लोग नहीं कर पाते। लेकिन जहाँ दारू पीने की कैपेसिटी का पता करने से हमारे जीवन में कोई खास फर्क नहीं पड़ता, वहीं हमारी Starchy foods को डाइजेस्ट करने की कैपेसिटी का एस्टिमेट करने से हमारा कुछ फायदा हो सकता है। तो अब आप पूछ सकते हैं कि कैसे पता लगाया जाए कि हम Starchy foods को आसानी से हजम कर सकते हैं या नहीं। वेल, इसका एक आसान तरीका है और वो है Cracker Test. और वो एक बहुत ही आसान टेस्ट है, इतना आसान कि आप इसे अपने घर में ही कर सकते हैं। इसके लिए आपको सिर्फ तीन प्लेन अनसॉल्टेड क्रैकर्स चाहिए। आप किसी भी कंपनी के क्रैकर्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। और इन तीन क्रैकर्स के अलावा आपको सिर्फ एक और चीज चाहिए और वो है एक टाइमर।
और ये भी कोई स्पेशल टाइमर नहीं होना चाहिए, आपके स्मार्टफोन पे जो क्लॉक ऐप है वही टाइमर काफ़ी है। तो जब भी आप ये Cracker Test परफॉर्म करना चाहें तो एक क्रैकर को अपने मुंह में डालकर चबाना शुरू कर दीजिए और उसके साथ ही इमीडिएटली टाइमर भी स्टार्ट कर दीजिए। और उसके बाद ये देखने की कोशिश कीजिए कि आपको उसका स्वाद अपने मुंह में कब बदलता नजर आता है। जैसे ही आपको लगे कि आपके मुंह में कुछ मिठास भर गई है, टाइमर को बंद कर दीजिए। इस टाइम को एक कागज पर नोट कर लीजिए। उसके बाद अपने मुंह को पानी से गार्गल कीजिए, थोड़ा सा पानी पीजिए और एक पाँच एक मिनट के बाद दो बचे हुए क्रैकर्स के साथ ठीक इसी तरह का एक्सपेरिमेंट फिर से दोहराइए। इस पूरे एक्सपेरिमेंट को करने के बाद आपको टाइमर्स की तीन रीडिंग्स मिलेंगी। उन तीनों रीडिंग्स को जोड़कर उनका एवरेज निकाल लीजिए। अब यदि आपका एवरेज टाइम चौदह सेकंड से कम है तो यह बताता है कि आपके सलाइवा में AMYLASE की मात्रा काफी है और उसके चलते आप Starchy foods को आसानी से हजम कर सकते हैं। यदि आपका एवरेज टाइम पंद्रह से तीस सेकंड के बीच था तो यह बताता है कि आपके सलाइवा में AMYLASE की मात्रा एक एवरेज है। और यदि आपका टाइम तीस सेकंड्स के से भी ज़्यादा था और उस दौरान आपको कोई स्वीटनेस का एहसास नहीं हुआ तो उसका मतलब है कि आपके सलाइवा में AMYLASE enzyme की कमी है। AMYLASE हमारे सलाइवा में पाए जाने वाला एक प्रोटीन है जो कि हमें Starchy foods को डाइजेस्ट करने में हमारी मदद करता है। और ये एक कुदरती बात है कि कुछ लोगों में AMYLASE कम होता है, कुछ में एवरेज और कुछ में काफ़ी ज़्यादा। लेकिन AMYLASE के कम या ज़्यादा होने से कोई व्यक्ति छोटा या बड़ा नहीं हो जाता, कोई स्ट्रांग या कमज़ोर नहीं हो जाता। तो अब आप पूछ सकते हैं कि क्या उन लोगों को जिनमें AMYLASE की मात्रा कम है उन्हें इसके लिए क्या कोई मेडिकल ट्रीटमेंट लेना चाहिए? और उसका जवाब है नहीं, हमें इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। ज़रूरत है तो सिर्फ एक बात की, और वो ये कि हम अपने जेनेटिक मेकअप को होल हार्टेडली एक्सेप्ट करें और फिर उसके हिसाब से अपने खाने पीने के तरीकों में थोड़ा सा बदलाव लाएं। यदि हमारे शरीर में AMYLASE का प्रोडक्शन कम है, यदि उसकी लेवल कम है, तो Starchy foods और रिफाइंड कार्बोहाइड्रेट्स का उपयोग कम करें या सावधानी से करें। लकीली प्रकृति ने हमें ऐसे बहुत सारे फूड प्रोडक्ट सप्लाई किए हैं जिनमें स्टार्च कम होता है, जिनमें कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट्स काफी मात्रा में पाए जाते हैं, जिनमें प्रोटीन्स और हेल्दी फैट्स काफी मात्रा में पाई जाती हैं। और ये सब फूड्स हमें न सिर्फ सफिशिएंट न्यूट्रिएंट्स सप्लाई कर सकते हैं, बल्कि ये इजीली डाइजेस्टेबल भी होते हैं।
तो जैसा कि हम समझ सकते हैं कि हमारी समझदारी अपनी बॉडी को पूरी तरह से एक्सेप्ट करने में है और उससे उसके लिमिटेशंस को समझकर उनके हिसाब से अपने खाने पीने के तरीकों में बदलाव लाने में है। अब यहाँ एक बात बता देना ज़रूरी है कि ये जो Cracker Test हमने परफॉर्म किया, ये Starchy foods के साथ आपकी compatibility को जांचने या मापने का एक सिंपल तरीका है, एक बेसिक तरीका है। ये आपको 100% एक्यूरेट रीडिंग्स नहीं देता। यदि आप टोटली एक्यूरेट रिजल्ट्स चाहते हैं, साइंटिफिक तरीकों से एमिलेज एक्टिविटी को जांचना या मापना चाहते हैं, तो उसके लिए आपको एक प्रॉपर लेबोरेटरी टेस्ट की ज़रूरत पड़ेगी। वहाँ आपको एमिलेज टेस्टिंग किट्स मिलेंगी और उन लेबोरेटरीज में आपकी AMYLASE enzyme की एक्टिविटी को कैलोरीमेट्रिक मेथड्स या अन्य बायोकेमिकल एसेज की सहायता से मापा जाता है। घर में किया गया ये सिंपल टेस्ट, Cracker Test, आपको सिर्फ एक छोटा सा इंडिकेशन देता है कि आपके सलाइवा में एमिलेज कितनी मात्रा में मौजूद है या वो Starchy फूड प्रोडक्ट्स को किस तरह से रिस्पॉन्ड करता है। जैसा कि मैंने पहले कहा कि इस दुनिया में इस वक्त मौजूद 800 करोड़ लोगों में हर व्यक्ति का digestive system, genetic makeup, lifestyle choices और एंसेस्ट्री टोटली यूनिक हैं और इसी के चलते हर व्यक्ति के डाइजेस्टिव एंजाइम्स के प्रोडक्शन की levels भी अलग-अलग होती हैं और इसी वजह से हर व्यक्ति में पेनक्रियास और सेलिवेटरी ग्लैंड्स द्वारा AMYLASE enzyme के प्रोडक्शन की लेवल भी अलग-अलग होती है। इसके अलावा एमिलेज प्रोडक्शन और Starchy foods का डाइजेशन एक व्यक्ति की उम्र या एज, ओवरऑल हेल्थ कंडीशन और डाइटरी हैबिट्स पर भी डिपेंड करता है। फॉर एग्जाम्पल, जैसे जैसे एक इंसान की उम्र बढ़ती जाती है, उसके शरीर में एमिलेज का प्रोडक्शन कम होता जाता है। मेरी इस पूरी चीख पुकार का मतलब यही है कि आपकी सलाइवा में एमिलेज की मात्रा कम है या ज़्यादा, उससे आपकी ज़िंदगी में कोई विशेष अंतर नहीं पड़ता। यदि आपके सलाइवा में एमिलेज की मात्रा सचमुच बहुत कम है तो भी घबराने की कोई बात नहीं है, कोई ज़रूरत नहीं है। ज़रूरत है तो इस सच्चाई को स्वीकार करने की और उसके बाद अपने फूड चॉइसेस को उनके आधार पर थोड़ा सा फाइन ट्यून करने की। और यदि आप अपने रिफाइंड कार्बोहाइड्रेट्स के कंज्यूमशन को कम नहीं कर सकते तो उस हालत में उनके ब्लड ग्लूकोज इम्पैक्ट को कम करने के लिए आप मेरी ग्लूकोज क्लियरिंग टूल किट का इस्तेमाल कर सकते हैं। इस टूल किट में ब्लड ग्लूकोज इम्पैक्ट को कम करने के तीन तरीके हैं।
पहला तरीका है कि रिफाइंड कार्बोहाइड्रेट्स को लंच या डिनर पर खाएं और कोशिश करें कि उस लंच या डिनर में काफ़ी मात्रा में फाइबर मौजूद हो। कोशिश करें कि उस लंच या डिनर में काफ़ी मात्रा में छिलके वाली दाल हो या सब्जियां हों या ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स हों। ऐसा करने से दालों और सब्जियों या ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स में पाए जाने वाला फाइबर उन रिफाइंड कार्बोहाइड्रेट्स या Starchy foods के ब्लड ग्लूकोज इंपैक्ट को कुछ हद तक कम कर देगा। रिफाइंड कार्बोहाइड्रेट्स को खाने से होने वाले ब्लड ग्लूकोज इंपैक्ट को कम करने का दूसरा तरीका है रिफाइंड कार्बोहाइड्रेट्स खाने से 5-10 मिनट पहले एक tablespoon apple cider vinegar एक गिलास पानी में मिलाकर पी लें और फिर बाद में वो रिफाइंड कार्बोहाइड्रेट्स आप खाएं। रिफाइंड कार्बोहाइड्रेट्स को खाने से होने वाले ब्लड ग्लूकोज इंपैक्ट को कम करने का जो तीसरा तरीका है वो ये कि आप कार्बोहाइड्रेट्स को खाने के तुरंत बाद कम से कम आधा घंटा पैदल चलें। यदि आपके पास आधा घंटा समय नहीं है तो कम से कम 15-20 मिनट तो पैदल चलें। इस तरह से पैदल चलने से या इस तरह से कोई इक्विवेलेंट एक्सरसाइज करने से आपके मसल्स में होने वाले मूवमेंट से ग्लूकोज मॉलिक्यूल्स का कंसंट्रेशन आपके ब्लड स्ट्रीम में काफ़ी हद तक कम हो जाएगा। लेकिन यहाँ ध्यान देने की बात यह है कि ये ग्लूकोज क्लियरिंग किट आपके ब्लड ग्लूकोज levels को कम करेगी, इसका एमिलेज से कोई विशेष संबंध नहीं है, AMYLASE प्रोडक्शन से। और जैसा कि मैंने पहले कहा कि AMYLASE के प्रोडक्शन के कम या ज़्यादा होने से कोई बहुत ज़्यादा घबराने की ज़रूरत भी नहीं है। यही कुछ छोटे-छोटे तरीके मैं भी अपनी डेली लाइफ में अपनाने की कोशिश करता हूँ। जनरली मैं कोशिश करता हूँ कि अपनी डेली डाइट में मैं रिफाइंड कार्बोहाइड्रेट्स और Starchy foods को अवॉइड करूं। मैं अपनी डेली डाइट में ऐसे फूड प्रोडक्ट्स का इंक्लूजन करूं जिनमें होल ग्रेन्स हों, नेचुरल फूड्स हों, जिनमें फाइबर की मात्रा काफ़ी ज़्यादा हो, लीफी ग्रीन वेजिटेबल्स हों, दालें हों, छिलके वाली दालें हों। और ऐसा करने से मुझे इस बात से कोई विशेष फ़र्क नहीं पड़ता कि मेरी सलाइवा में एमिलेज एक्टिविटी कम है या ज़्यादा। लेकिन कभी-कभार किसी सोशल प्रेशर की वजह से यदि मुझे इस तरह के रिफाइंड फूड प्रोडक्ट्स को या इस तरह की चीज़ों को खाना पड़ता है तो मैं कोशिश करता हूं कि उन्हें खाने से पहले या बाद में अपनी इस blood glucose clearing tool kit का इस्तेमाल कर लूं। इसके अलावा अधिकतर समय मैं कोशिश करता हूं कि मैं अपनी डेली डाइट में कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट्स का इस्तेमाल ज़्यादा से ज़्यादा करूं। और इन्हीं सब छोटी-छोटी सावधानियों के चलते मैं अपने ब्लड ग्लूकोज लेवल को और अपने वेट को या वज़न को एक स्टेबल लेवल पर रख पाता हूं। और जैसा कि मैं अक्सर कहता हूं कि यदि मुझ जैसा साधारण व्यक्ति इस तरह की सफलता हासिल कर सकता है तो ऐसी कोई वजह नहीं है कि आप ऐसा क्यों नहीं कर सकते। ज़रूरत है तो अपनी बॉडी की लिमिटेशंस को समझने की और फिर अपनी फूड चॉइसेस को उसके हिसाब से बदलने की।